हलो दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं सजग संसाब आज किसान भाईयों के लिए एक अपडेट ले करके आए हैं क्योंकि सीजन है अभी फिलहाल कहना चाहूंगा कि जो खेती है लगबग कटाई हो चुकी है और जो किसान है अपने गेहूं की फसल है सर्शों की फसल है उ लेकिन क्या होता है जब खेत के अंदर हमें एक ट्यूबल कनेक्शन करवाते हैं लाइट लेकर के आते हैं तो कम से कम ना कहूं तो च्यार से पांच लाख रुपे का खर्चा उठाना पड़ता है लेकिन सोलर प्लेट से क्या है कि मातर एक लाख चोदा हजार रुपे सबसी इसके अंदर इंक्लूड कर दी जाती है हरियाना का एग्रिकल्ट्र डिपार्टमेंट जो है वो खेतों के अंदर किसानों के पास में कहना चाहूंगा कि जदा से जदा उनको परमोट करने के लिए जो भी खेतों से समधी चीज़े होती है चाहे ट्रैक्टर की बात करूं य यहाँ पे लग बग अगर काउंट करें तो दस प्लेट यहाँ पे लगी हुई है और आठ प्लेट यहाँ पे लगी हुई है यानि कि टोटल जो है वो 28 प्लेट यहाँ पे लगी हुई है तिन सो कुछ की यहाँ पे प्लेट रहेगी एक वाट की तो लग बग 10 किलो वाट का यह सोलर जो प्लेट है वो यहाँ पे लगा गया है और आमाई काड़ा एक जो स्कीम है गोवर्मेंट की जो समयस में की उपर ओनलाइन पंजीकन होता है किसान जो है वो डारेक्ट पंजीकन करवा के इस इसका फाइदा उठा सकता है और सबसे बड़ी बात बेनिफिट की यहाँ पे क्या होती है कि आपको यहाँ पे लाइट की जुरूरत नहीं होती है एक किसान अगर छोटा किसान है एक एकड़ के अंदर दो एकड़ के अंदर अपनी खेती कर रहा है या फिर बड़ा कोई जमीदार है वो भी इस चीज़ का फाइदा उठा सकता है क्योंकि तस्वीरों के अंदर यहाँ पे देख रहे होगी इस खेत के अंदर है कोई भी आपको यहाँ पे पॉल की बात करूँ तो वो दिखाई नहीं दे रहा होगा लेकिन एक किसान ने यहाँ से कुछ दिन पहले इसको लगाया था स्टार्टिंग में कुछ लोगों ने बोला था कि साइद एक खेतों के अंदर कामयब नहीं होती है लेकिन एक किसान ने अभी बाचित करेंगे हम उनसे उन्होंने बताया है कि पिछले मैं से जहां पर भी संदिक होती है इसको हम गुमा करके उसी तरफ कर सकते हैं यानि कि ज्यादा से ज्यादा इसको चीजरूरत होती है सुरीख का परकास इतना पड़ेगा उतना परेसर होगा और उधर की तरफ जो मिनी sprinkler है आज के टाइम के अंदर अलग अलग कमपनियां हैं मैं किसी कमपनी के special का नाम नहीं लोगा लेकिन अलग अलग कमपनियां है जो subsidy के तहत mini sprinkler भी खेतों के अंदर लगाती है जिसे drip वारा system है पानी का भी बचाओ होता है क्योंकि आज पूरे हर्याना के अंदर लगवा खास बात करूँ तो दक्षन हर्याना के अंदर पानी की बहुत जारी कमियां होती जा रही है कई जगह पे ऐसे हैं कि जहां पे 400 पुट 500 पुट जाने के बाद भी पानी जो है वो नजर नहीं आता है लेकिन किसान करे तो करे क्या नहरे हैं कुछ समय तक नहरे भी सुखी पड़ जाती थी लेकिन आज के समय के अंदर नहरों में भी पानी आना स्टार्ट हो गए है लेकिन वो किसान क्या करे जिसके खेत के नजदीक जो है वो नहर ना हो वो फिर क्या करेगा कुछ ना कुछ कोशिस करके जो है वो 300-400 फूट जाने की कोशिस करेगा फिर कहीं ना कहीं लाइट की सुविदा नहीं होगी लेकिन ये सोलर पैनल जो लगवाता है तो उसको बेनिफिट हो जाता है डारेक्टली यानि के लाखो रुपे का फाइदा होता है कोई टंकी अपने खेद के अंदर लगवाता है फिर क्या होता है इस सीजन के अदर गर्मी का मौसम होता है पिछे वीडियो में आपने देखा होगा बहुत सारे किसान होते है इस समय के उपर फसल बरबाद हो जाती है क्योंकि लाइट क्या होती है कि एक परसेंट में अगर लाइट आ जाती है तो उसमें दिखते कहां हो जाती है कि एक चिंगारी जो है वो उस किसान के पूरी 6 मेनों के मेहनत होती है उसके पर पानी फेर जाती है एक सेगिंड का काम होता है पिसली वीडियो में आपने देखा था कि किसान किस तरीके से रो रहा था मतलब पानी फिर गया था उसके पूरी खेती के उपर एक किसान जी है उनसे भी बाचित करते हैं कि कब लगवाय था और किस तरीके से उन्होंने इस चीज का फाइदा उठाया तो आयो एक बार उनसे है और यहां पर कंठ्रोलर है पूरा जीच जिए थीज ही दिखाने हमें चलाना भी इसके cutter ऌशला और यहां पर यह पूरा सीजिम लगा हुआ है और उनसे से यह अहिरे भाषिण करेंगे-स प्रकार्बर मTake मैं बने स्टार्ट से उन्होंने चाना प्लूर्साइब केόल था है नहीं था और अब की वार पता था जिदे रखांगर शेट हैं धाफ लगवाया था जड़ाए था तो इसमें सब्सिडीडी सरकारों हो ने देखें आपका एक लाख 14 तो चला तो सर्दियाम बढ़िया चला है आज काल मतलब ज्यादा गर्मी जित या कम चलागी ज्यादा गर्मी हो तो किसा नो सच्छा कि यह नो तावड़ो गोजी ज्यादा चलागी ना देखो वे यह चीज ने आपको बताया बातों ही बातों के अंदर की दो साल लगब सबसे बड़ी बात यह होती है कि किसानों के एक चीज अंकल जी यह भी होती है कि अगर लाइट लुटा पर लगवा भी लिया हां इप सीजन है कुछ चिंगारी है फसल में पढ़ ज्यावा नुक्सान उसको भी है विजली को तो नुक्सान है तो इस में तो कुछ भी सब्सक्राइब बटन को एक आलना तो फिर वह सुरुजा पैसे ला देवा हां बटन दबाव सुरुज लिकर दी और चाल पड़ेगा तो देखो भी एक लाख 14,000 और बोरिंग करवान का भी अलग लगए था कि बोर का तियाली जार पिया और इसमें पाइपास यादावन का सब्सक्राइब बात करां तो एक लाख शाठे के लगए और बातों के इंदर बताया कि छोटा किसान हो चाहिए बड़ा किसान हो वह अगर आप अपने खेत के दिर टूबल कनेक्शन करवाते हैं तो वह उसके लिए कम से कम 4-5 लाख रुपे अंदाज आपको लगाना पड़ेगा और उसके बाद विजली का जो बिल है वो तो अलग से आपका बाकी रह जाएगा लेकिन जो सॉलर पैनल है वो आपको कितना बेनिफिट देती है डारेक्ली बताया कि सनलाइट की जरूरत होती है जरूरी नहीं है कि गर्मियों के अंदर ज्याद आपका सहयोग कर रही है सबसेड़ी के तहट यह जीज़े आपको परवाइड करवा जाती है काफी किसान होते हैं जिनको पता नहीं होता है कि हम कैसी इस चीज़ को प्लाई करें तो आप लोग CSC Common Service Center होते हैं उनके उपर जाकर समय से में पर इस चीज़ की पुस्ताज कर सक नितने वाद जेहिंद जे वारत